हेलो एवरीवन, सभी को राधे राधे। आज हम ये स्पेशल सी दो डिश बनाएंगे और ये मैंने किस चीज़ से बनाई है ये आपको पता चल जाएगा। और अगर आपके पास भी चावल बच जाते हैं तो ये डिश आपके लिए है। तो देख सकते हैं, इससे बच्चे खुश हो जाएंगे आपके, अगर आप इस तरह बना के उन्हें देंगी। आम के आम गुठलियों के दाम हो जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। ये है मेरे पास बचे हुए कुछ चावल। तो इनमें से मैं आधे चावल का तो fried rice बना दूंगी बच्चों के लिए और आधे का मैं दूसरा, दूसरी डिश बनाऊंगी। तो पहले देख लेते हैं fried rice की recipe. तो अभी मैंने ये एक पैन लिया है, इसमें डाल दिया है थोड़ा सा ऑयल। आप ऑयल कोई सा भी ले सकते हैं। जीरा डाल दिया है, हींग डाल दिया है, उसके बाद डाल दिया है प्याज। प्याज आप लंबी भी काट सकते हैं, बारीक भी काट सकते हैं, जैसा आपकी इच्छा हो। मैंने सारी एक साथ बारीक ही काट के रख ली थी। तो मैंने इनको बिल्कुल हल्का सा सोटे सा कर लेंगे। अब इसमें डाल देंगे टमाटर। आप ज़्यादा कम जैसे टमाटर खाना चाहते हैं, हमारे घर में टमाटर अच्छे खा लेते हैं बच्चे, तो मैंने अच्छे ठीक ठाक टमाटर डाल दिए। और इसी टाइम पे इनको एक साइड करके टमाटर को बीन्स हैं, गाजर हैं और मटर हैं, जो भी सब्ज़ी आपके पास अवेलेबल है वो डाल सकते हैं। शिमला मिर्च मैंने इसमें नहीं डाली है और थोड़ी सी हरी मिर्च डाल दूँगी, कटी हुई मैं डालना भूल गई थी। अब इसमें मसाले डाल देते हैं। तो मैं डाल रही हूँ मिर्च, थोड़ी सी हल्दी तो नहीं डाली, अब मैंने मना कर दिया था कि हल्दी मत डालना। मिर्च डाल दिया, नमक डाल दिया और थोड़ा सा डाला मैंने इसमें धनिया पाउडर, आधा चम्मच बस। और कोई ज़्यादा मसाले मैंने इसमें नहीं डाले हैं। और बस इसको हल्का सा क्रंची सी सब्ज़ी हो जानी चाहिए, बहुत ज़्यादा पक्की भी नहीं और कच्ची भी नहीं रहनी चाहिए। जैसे हल्का सा क्रंच आ जाए, जब खाएं सब्ज़ी को थोड़ा लगना चाहिए कि हाँ कुछ खा रहे हैं। तो ढक के थोड़ी देर पका लेंगे और उसके बाद हमें इसमें डालना है चावल। जो हमारे उबले हुए बचे हुए चावल हैं वो हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से हल्के हाथ से मिक्स कर लेंगे, क्योंकि बिल्कुल ऐसा भी नहीं लगना चाहिए कि भाई एकदम घोट दो उनको, तो वो भी अच्छे नहीं लगेंगे, बच्चे नहीं खाएंगे फिर। तो हल्के हाथ से आप इसको मिला सकते हैं। देख सकते हैं अभी देखने में कितने अच्छे लग रहे हैं। और fried rice में डलता है सोया सॉस, तो आप इस तरह एक चम्मच सोया सॉस लेके और किनारे से डालें इस तरह, ताकि वो पकता हुआ नीचे जाए। और हाफ लेमन डाल देंगे इसमें। तो ये बिल्कुल जल्द से जल्द बनने वाली recipe है। अगर आपके फ्रिज में चावल पड़े हैं तो बच्चों को आप इस तरह बना के दीजिए, बच्चे भी खुश हो जाएंगे और आपके चावल भी यूज हो जाएंगे। तो देख सकते हैं आप कितनी टेस्टी सी बन के तैयार हुए हैं। कुछ सेकंड के लिए मैंने इनको पका लिया ढक के। तो लीजिए जी, चावल एकदम खिले खिले बन के तैयार हो गए हैं। और इस बहाने बच्चे सब्जी भी सारी खा लेते हैं। इसमें मटर भी पड़े हैं, गाजर पड़ी हैं और बीन्स पड़े हैं, देख सकते हैं आप।
तो चलिए सर्व कर देते हैं बच्चों को। और जब अच्छा खाना दिखता है तो बच्चे भाग भाग के खाते हैं। तो लीजिए आ जाइए, आप भी खा लीजिए। अब बच्चों ने मिनटों में ख़त्म कर दिए थे ये। अब देख लेते हैं दूसरी डिश हमें क्या बनाना है बचे हुए चावलों से। तो एक कटोरी चावल लिए उसमें से मैंने बचा लिए थे, तो इनसे हम बनाएंगे एक अगली डिश। तो अभी ये मैंने मिक्सी के जार में डाल दिए हैं। जिस कटोरी से मैंने चावल लिए हैं, मतलब जितने मेरे पास चावल थे उतनी ही मैं सूजी ले लूँगी। नॉर्मल सूजी जिसका हम हलवा बनाते हैं वही वाली, पूरी भर के नहीं लिए, थोड़ी हल्की ली है। और इतनी ही इसमें डाल लेंगे हम दही। ये ताज़ा दही है घर का बना हुआ, तो मैंने कटोरी से ऐसे चम्मच से ही डाल लिया आइडिया से कि एक कटोरी, और इसको हम मिक्स कर लेंगे। क्योंकि चावल है तो हम अगर हाथ से मिलाएंगे ना तो चावल का दाना रह जाएगा, तो इसलिए हमें मिक्सी में ये करना है। और जब ये काफ़ी गाढ़ा पेस्ट हो गया है तो इसमें हम डाल लेंगे पानी। तो हमें ये एक ऐसा बैटर बनाना है रनी सा, तो इसको चला के हम बाउल में निकाल लेंगे। और अभी भी ये थोड़ा सा टाइट ही है, तो अभी पहले मैं इसको निकाल लेती हूँ, उसके बाद इसमें पानी डाल के इसको अच्छे से तैयार कर लूँगी। थोड़ा सा पानी इसी में डाल के हिला के आप इसमें डाल सकते हैं। और चावल इसमें बिल्कुल नहीं दिख रहे हैं, सब मिक्स हो गए हैं। और इसमें हम थोड़ा सा डाल देंगे नमक बैटर में, और थोड़ी सी डाल देंगे काली मिर्च ताकि टेस्ट अच्छा आए। काली मिर्च का टेस्ट बहुत अच्छा आता है इस डिश में। और ये हमने मिक्स करके रख दिया है और थोड़ी देर के लिए इसको ढक कर रख देंगे हम 10 मिनट के लिए। तब तक हम इस सब इस डिश के साथ खाने के लिए भाजी बना लेते हैं। तो भाजी के लिए मैंने पैन ले लिया, पैन में डाला है ऑयल और इसमें डाल देंगे जीरा, हींग डाल देंगे। हींग इम्पोर्टेंट है हर सब्जी में डालना, क्योंकि आजकल सब्जियां ऐसी आती हैं। उसके बाद डाल देंगे प्याज, और मैं मसाला बना रही हूँ ये तो इसलिए प्याज थोड़ी ज़्यादा ही मैंने इसमें डाली है। मिक्स कर लेंगे ब्राउन होने तक हल्का सा, और थोड़ी सी डाल देंगे हरी मिर्च। अगर आपके बच्चे छोटे हैं तो प्लीज़ हरी मिर्च आप ना डालें और या कम डालें। मेरे बच्चे बड़े हैं तो इसलिए मैं थोड़ी ज़्यादा डालती हूँ। अब इसमें हम डाल देंगे टमाटर और अच्छे से मिक्स करके पका लेंगे। अब हम डाल देंगे थोड़ी सी मटर, जिससे देखने में भाजी अच्छी सी लगे। और टमाटर अच्छे से पक गए हैं। अब हम मिक्स करते हुए इसमें डालेंगे मसाले। तो मसाले में हमें सब वही डालने हैं, हल्दी, नमक, मिर्च, जो बेसिक मसाले होते हैं। बहुत ज़्यादा मसाले मैं नहीं डालती हूँ। एक चम्मच धनिया पाउडर डाला है, मिर्च डाल दूँगी।
और स्वाद के अनुसार नमक। बस कोई और ज़्यादा मसाले मैंने इसमें नहीं डाले हैं। तो आप जैसा आप खाते हैं, तीखा खाते हैं तो तीखा बना सकते हैं, हल्का खाते हैं तो हल्का बना सकते हैं, वो आपकी इच्छा के अनुसार है। थोड़ी देर और पका लेंगे। और इसमें भी हमें इसको भी घोटना नहीं है, इसे भी अच्छा ऐसे क्रंची सा ही रखना है। तो हमारी सब्जियाँ ऑलमोस्ट गल गई हैं, मटर भी गल गए हैं, टमाटर भी अच्छे से हो गए हैं। तो अब हम इसमें डाल देंगे, ये मैंने उबले हुए आलू लिए हैं, मैश करके रख रखे हैं। तो ये आलू डाल देते हैं इसमें और डाल के अच्छे से मिला लेंगे। जैसा डोसे का मसाला होता है ना, मसाला डोसा, तो ये उसी तरह का मसाला मैं बना रही हूँ। तो इसको अच्छे से मिलाते हुए थोड़ी देर भून लेंगे और हमारा मसाला तैयार हो जाएगा। इसमें आप हरा धनिया भी डाल सकते हैं अगर आपके पास है। आज मेरे पास हरा धनिया नहीं था, बिल्कुल दो डंडी थी। तो लीजिए जी, मसाला एकदम रेडी है, टेस्टी सा बन के देखने में ही इतना टेस्टी लग रहा है, खाने में तो वाह वाह होगा। तो लीजिए जी, मसाला बन के तैयार। आप देख लेते हैं अपने बैटर को, तो बैटर भी ठीक हो गया है, ज़्यादा ना ज़्यादा गाढ़ा है ना ज़्यादा पतला है। तो अब हम इसमें डाल देंगे एक इनो। इनो मैंने डाल दिया है, वीडियो ऑफ थी तो इसलिए मैं दिखा नहीं पाई, लेकिन इनो डाल के मैंने इसमें चला लिया है। अब हम एक तवा लेंगे, नॉन स्टिक भी ले सकते हैं आप और सिंपल लोहे के तवे पे भी बन जाएंगे ये। तो ऐसे बैटर को डालेंगे इससे चमचे से और ज़्यादा फैलाएंगे नहीं, आराम से सिकने देंगे। सिकने में एक कुलचा कह सकते हैं आप इसको या मिनी डोसा कह सकते हैं। पाँच मिनट लगेंगे सिकने में और आराम से आप इसको पलट के इस तरह दूसरी तरफ से भी सेक लेंगे। और ये मिनी डोसा भी कह सकते हैं आप इसे, कुलचा भी कह सकते हैं, जो आपका मन करे। और या ऐसे ही भाजी के साथ ऐसे भी खा सकते हैं, ऐसे ही सेक के। तो दूसरी तरफ से भी देख सकते हैं आप कितना अच्छा सिका है। और इसमें बिल्कुल कुलचे जैसा फ्लेवर आ रहा था, तो मैं तो इसको कुलचा ही कहूँगी एक तरह से। बहुत टेस्टी बने थे। तो इसको अच्छे से सेकने के बाद हमें क्या करना है, इस पर आप चाहे तो भाजी लगा सकते हैं ऊपर, इस तरह भाजी रख के और आप इसको फोल्ड करके बच्चों को दे सकते हैं। तो बच्चे खुश हो जाएंगे और ऐसे ही मतलब उन्हें लगेगा कि ये डोसा है। और ये लग भी डोसे जैसा ही रहा था, बस थोड़ा सा क्योंकि रवा है, मैंने इसमें सूजी भी डाली है और फर्मेंट होने का टाइम इसको नहीं मिला, तो इसलिए क्रंची तो बहुत ज़्यादा नहीं कह सकते हम इसको, सॉफ्ट बनते हैं ये, लेकिन टेस्टी बहुत लगते हैं, एक डिफरेंट टेस्ट होता है इसका। तो आप इस तरह दोनों तरफ से सेक के और बच्चों को सर्व कर सकते हैं चटनी के साथ। भाजी हमने इसमें लगा दी है। तो लीजिए जी, बनकर तैयार है और अब हम बाकी भी सेक लेंगे। ये बहुत आराम आराम से आप डालिए और हल्का सा गोल करते हुए इसको सेक लीजिए। तो ये ऐसे करते हुए इतने बैटर से मेरे कम से कम सात से आठ पीस बन गए थे। जो मैंने मोड़ा था, एक और मोड़ के मैंने बच्चों को दे दिया था और ये मैंने बना के रख लिए। तो इन्हें आप सर्व कर सकते हैं। एक मतलब इतने बन गए हैं, अब ये लास्ट है। बस इसमें पेशेंस चाहिए आपको बहुत। अगर आप कच्चा पलटेंगे ना तो ये टूट जाएगा, बस ध्यान रखना है सही से पकाने का। तो लीजिए जी, आप इस तरह सर्व कर सकते हैं भाजी रख के। अब बड़े ही अच्छे लगते हैं सॉफ्ट सॉफ्ट से कुलचे। अभी मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ कि कैसे बने हैं। तो अगर आपके घर में भी बचे हुए चावल हैं तो प्लीज़ बनाइए, ट्राई ज़रूर करिए। देखिए कच्चे नहीं हैं, बहुत अच्छे सिके हैं, बहुत ही टेस्टी लग रहे थे खाने में। और लीजिए जी, आ जाइए, आप भी खा लीजिए गर्मा गर्म। तो अगर आप भी के भी चावल बचते हैं तो आज से आप नहीं फेंकना, इस तरह अच्छी अच्छी डिश बनाइए और अपने बच्चों को खिलाइए। मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए सभी को राधे राधे, बाय बाय।